असलाम अलेकुम वियर्स कैसे है आप सब तो आज हम बनाने वाले है टमाटो सूप तो चलिए अब हम आपको उसकी रेसिपी बताते है ये एक बहुत ही इजी सी रेसिपी है तो चलिए अब हम आपको उसकी रेसिपी बताते है तो यहाँ पर सबसे पहले हमने ले लिए है टमा को ऐसे ही करके एक बाउल में रख देंगे उसके बाद हम ये सारी टमाटर को एक कुकर में डाल देंगे आप चाहे तो आप इसे पतीले में भी पका सकते है आप पानी पहले अच्छे से बौईल कर लीजेगा जब आपका पानी बहुत अच्छे से बौईल हो जाएगा तो कुकर ले लिए है और हमने ये सारे टमाटर उसमें डाल दिये है उसके बाद हमने इसके अंदर लसन डाले है और हमने इसमें दो कप पानी डाले है पानी आप आपके हिसाब से डालिएगा और बस हमने ये सारी चीजों को मिला के हमने इसके अच्छे से विसल ले लिए है आप इसे पतीले में भी पका सकते है जब आप इसे पतीले में बना रहे है तो आप सबसे पहले जो है वो पानी बॉइल कर लीजेगा उसके बाद आप उसमें टमाटर दालेगा हम यहां पे कुकर में ही बना रहे है तो हमने इसमें ही सारी चीज़ा दाल दिये थे टमाटर लसन और पानी बस यहाँ पे जो हमारे टमाटर है वो एक विसल में ही बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके थे तो हमने उसे ठंडा होने के लिए रख दिये थे जब हमारे टमाटर बहुत अच्छे से ठंडे हो चुके थे तो हमने उसका जो छिलका है वो बहुत अच्छे से निकाल लिये थे तो आप भी अगर चिलका निकाल रहे हैं तो आप भी टमाटर को जो है वो थोड़ा ठंडा होने के लिए रख दीजेगा यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कुकर में हमारा पानी बज़ गया था और जो लसन था वो भी हमने इसमें दाल दिये है और अब हमें सारी चीजों को बहुत ही अच्छे से पेस्ट लेंगे बहुत ही अच्छे से एक फाइन पेस्ट बना लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे टमाटर है हमने उसका बहुत ही अच्छे से एक फाइन पेस्ट बना लिए है अब हम इसके उपर एक स्ट्रेनर रख लेंगे और जो हमने पीसे थे ना फाइन पेस्ट बनाए थे अब हम इसमें वो भी दाल देंगे और हमको पूरा पेस्ट है हमें उसे बहुत ही अच्छे से स्ट्रेंड करना है ताकि कुछ भी मोटा मोटा जो है और जो थोड़े से छिल के आजाते है टमाटर के तो वो सब इसमें कुछ भी नहीं रहना चाहिए तो आप भी जब इसे बहुत ही अच्छे से ग्राइंड कर लें तो आप उसके बाद इसे स्ट्रेनर में बहुत ही अच्छे से स्ट्रेण कर लीजेगा बस यहाँ पे जब हमारे स्ट्रेइनर में जो हमारे टमाटर का पेस्ट है बहुत अच्छे से स्ट्रेइन हो जाएगा तो उसके बाद अब हम आगी की रेसिपी बताते हैं बस अब यहाँ पे हमने एक पैन ले लिये है और अब हम इसमें दाल देंगे 2-3 टेबल स्पून आप आपके हिसाब से दाल सकते हैं यहाँ पे हमने 3 टेबल स्पून ओईल दाले है जब हमारा जो ओईल है वो बहुत अच्छे से गरम हो चुका था तो अब हमने इसमें जीरा दाल दिये है वान एन आफ टेबल स्पून जीरा को आप थोड़ा सा फ्लेवर आनी दीजेगा जब जीरा का थोड़ा सा फ्लेवर तो अब हमने जो टमाटर को बहुत अच्छे से स्ट्रेन किये थे तो अब हम इसमें वही पानी दाल देंगे और यहाँ पे जब तक जो हमारा सूप है उसको बहुत अच्छे से बॉइल नहीं आ जाता तो हम उसको पकाएंगे लेकिन उससे पहले हम इसमें थोड़े मसाले कि रेड चिली पाउडरः तो यहां पे 1 तेबलसपून डेड चिली पाउडर डाले हैं अगर आप अग्यादा दाल सकते हैं और यहां पे हमने 1 तेबलसपून मा scraping मैं सब्सक्तों भाइछी बिलखे असाइब डाले हैं दुसरी तरफ हमने जो है कॉन स्टार्च जो है उसमें पानी मिला के हमने एक सलरी बनाए है और बस अब हम इसमें वो भी दाल लेंगे इससे क्या होगा जो आपके सूप की कांसिस्टेंसी है ना वो थिक हो जाएगी तो आप भी थोड़ा सा ही दालेगा ज्यादा नहीं दाले या फिर अगर आपको बहुत ज्यादा थिक सूप चाहिए तो आप ज्यादा भी दाल सकते है तो बस हमने जो है कंसिस्टेंसी को थिक करने के लिए हमने थोड़ा सा कॉन स्टार्च की सलरी दाले है बस यहाँ पे जो है हमारा जो सूप है वो रेडी है तो बस अब हम इसे को सूप रेडी है तो बस अब हम आपको इसे सर्फ करके बताते हैं यह सूप बहुत ही टेस्टी बनता है आप भी एक बर जरूर ट्राय करिए गार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइगा के आपको यह रेसिपी कैसी लगी थी तो बस आज की यही एक छोटी सी रेसिपी थ तो प्लीज सपोर्ट करें शेर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें और एक बारे टोमेंट सूप बना कर जरूर ट्राय करें हमें कमेंट सेक्शन में भी बताइगा आपको कैसी लगी थी दुआओं में याद रखिएगा जजाक अल्ला